हाव रूफिक्स सैमसंग जे सीक्स प्लास सेलूलर नेट्रोक नोट अवलेबल प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तो सुआगर अब सभी का तिकिराज यूटूब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है सेलूलर नेट्रोक नोट अवलेबल प्रॉब्लम केसे फिक्स कर सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों सेलूलर नेट्रोक यानि आपका मोबाइल नेट्रोक ठीक है अगर यहाँ पर एवलेबल नहीं है आपको नेट्रोक नहीं मिल पा रहा है तो कैसे आपको फिक्स करना होगा कर पाओगे ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किस अपने SIM कार्ट को लिएक कर दीजिए यानि कि SIM कार्ट को मोबाइल से बाहर पर निकलना है मोबाइल को restart करना है उसके बाद SIM कार्ट को अंदर बहर देना है insert करना है ठीक है और check करके देखे拶ा आपका problem मोट को ओफ कर दीजिए ओफ करने के बाद दोस्तों आपका नेट्रोक आ चुका होगा चेक कर ले ठीक है अगर सॉल्फ हो जाते प्रॉब्लम ठीक है अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो कनेक्शन्स पे जाए मुबाइल नेट्रोक को अपेन करें और दोस्तों को स्वीच करके देखें ठीक है 4G 3G 2G के बीच में या फिर आप नेट्रोक ओपरिटर में जाके नेट्रोक को मैनुएल या तो फिर आटोमेटिकली इस बटन को अन ओफ करके यूज कर सकते हैं अगर आप इसको ओफ करते तो मैनुएल नेट्रोक आपको डिग जाएगा एटल सिन जीओ पर रिजिस्टर नहीं हो सकते हैं ठीक है तो यह चीज़ आपको ध्यान पर रखना है और यहाँ पर आपका नेट्रोक सेटिंग एक बार रिसेट जरू करना उसके लिए जेनरल मेनेच्मेंट पर जाएए रिसेट पर क्लिक किजिए और रिसेट नेट्रोक सेटिंग पर जाके रिसेट सेटिंग पर डबाके मोबाइल पासवर्ड भर देना है और नेट्रोक सेटिंग को रिसेट करना है ठीक है तो इस तरहीं से दोस्तों आपका सेलूलर नेट्रोक नोट एवलेवल प्रॉब्लम फि fix हो जाएगा अगर आपके sim पे ही problem है तो आप customer care को contact करके बात कर सकते हैं आपके sim से नहीं कर पा रहा है दूसरे sim से कर दीजिए क्योंकि दूस्तों कई बार क्या होता है sim deactivate हो जाते हैं ठीक है कई बार sim deactivate हो जाते उसके वज़ें से सेलोल नेट रोक नहीं आ पाते हैं तो आप अगर यहां एक चीज दियान रहाए आपके एक टल सीम पर आपको call करना है जिए पर वाले का फ्रेंज का जियो सिम से आप करके पूछे मेरे इस नंबर पर प्रोब्लम में किया हुआ है वह आपको complete details बता देगा ठीक है लेकिन आप से वह कुछ जानकर पूछेगा confirmation के लिए तो उसके बाद ही आपको पता चलेगा कि actual में problem किया हुआ है ठीक है जितने भी solution था यहाँ पर ठीक है जितने भी solution था मैंने यहाँ पर आपको दे दिया है simply आप उसको follow कर सकते solve कर सकते अपना problem अमेद करते वीडियो आपको यह पसने आओगा thanks to watching